जैसा कि दोस्तों प्रीवियस वीडियो में हमने जाना कि inflorescence क्या होता है और हमने जाना कि inflorescence थ्री टाइप्स के होते हैं, रेसिमोस, साइमोस और स्पेशल टाइप। और आज के इस वीडियो में हम स्पेशल टाइप ऑफ inflorescence को डिस्कस करने वाले हैं। और ये जो टॉपिक है अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस टॉपिक से आपके एग्ज़ाम में एक क्वेश्चन ज़रूर बनते हैं। तो देखा जाए तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा और जितने भी स्पेशल टाइप ऑफ inflorescence है उन्हें आप अपने नोट्स में ज़रूर मेंशन कीजिएगा। तो आज के इस वीडियो में हम स्पेशल टाइप ऑफ inflorescence में पढ़ने वाले हैं Hypanthodium, Cyathium और Verticilaster. तो आइए वन बाय वन हम तीनों टाइप के inflorescence के बारे में डिटेल से जानते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Hypanthodium की। तो Hypanthodium एक स्पेशल टाइप का inflorescence है जो कि आपको बनाना और पीपल में देखने को मिलता है। In this type of inflorescence you can see the peduncle modified in narrow cup-like structure. At the base of cup the female flower develop while towards the mouth male flower develop. तो Hypanthodium में होता क्या है मैं आपको समझा देता हूँ कि इसमें जो पेडंकल होता है वो मॉडिफाइड हो जाता है और एक कप लाइक स्ट्रक्चर बनाता है। और इस कप लाइक स्ट्रक्चर में जो फीमेल फ्लावर होते हैं वो अंदर की ओर होते हैं, यानी कि इस फ्लावर के नीचे की ओर देखने को मिलते हैं, और जो मेल फ्लावर होते हैं वह ऊपर की ओर देखने को मिलते हैं। आपको बता दें कि Hypanthodium जो inflorescence है ये क्लोज होता है, यानी कि आपको चारों तरफ से क्लोज मिलेगा, सिर्फ ऊपर की ओर इसमें एक छोटा सा होल होता है जिसे हम बोलते हैं ओस्टियोल, जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं। तो फिगर में आप देखेंगे कि जो मेल फ्लावर है वह आपको ऊपर की ओर दिखेगा, यानी कि ओस्टियोल के पास दिखेगा, और जो फीमेल फ्लावर है वो आपको नीचे की ओर देखने को मिलेगा। और बात करें इनमें अगर पोलिनेशन की, तो इनमें जो पोलिनेशन होता है वह इंसेक्ट के थ्रू होता है। तो जो इंसेक्ट होते हैं वो क्या करते हैं कि ओस्टियोल से इंटर करते हैं और जब ये मेल के पास जाते हैं तो मेल के पास जो पोलन ग्रेन होती है वो पोलन ग्रेन इनके लेग्स में लग जाते हैं, यानी कि इंसेक्ट पे चिपक जाते हैं, और जब ये धीरे धीरे फीमेल के पास जाते हैं तो उस तरह से पोलिनेशन हो पाता है। और आपको बता दें कि इनमें मेल और फीमेल फ्लावर के अलावा कुछ न्यूट्रल या फिर कह सकते हैं कुछ स्टेराइल फ्लावर भी होते हैं, जिन्हें हम गाल फ्लावर भी कहते हैं। तो ये जो फ्लावर होते हैं ये फर्टिलाइजेशन में भाग नहीं लेते क्योंकि ये स्टेराइल होते हैं। चलते हैं अगले टाइप के स्पेशल टाइप ऑफ inflorescence की ओर, जो कि है Cyathium inflorescence. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है और आपको बता दें कि इस तरह का जो inflorescence है ये आपको यूफर्बिएसी फैमिली में देखने को मिलता है। तो आपके एग्जाम में ज़रूर इसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि Cyathium inflorescence किस में पाया जाता है या किस प्रकार के फैमिली में पाया जाता है, तो याद रखिएगा कि ये यूफर्बिएसी फैमिली में पाया जाता है। अगर एग्जाम्पल की बात करें, यूफर्बिया है, पेडिलेंथस है। तो Cyathium inflorescence होता क्या है? The brackets और the involucre fuse and form a cup shape structure on the margin. तो Cyathium inflorescence में होता है क्या है कि जो ब्रैकेट्स होते हैं या फिर इन्वॉल्यूकर्स होते हैं वो फ्यूज़ करते हैं और फॉर्मेशन करते हैं कप लाइक स्ट्रक्चर का। दिस हाउसेस ऑफ ग्लैंड, यानी कि इनमें ग्लैंड्स पाए जाते हैं। In the central part of the cup shape structure you can find the female flower. These mature earlier due to growth of peduncle, this come out from the cup shape structure. तो Cyathium inflorescence में होता क्या है कि इसके सेंटर में एक फीमेल मैच्योर फ्लावर होता है। इस बात को याद रखिएगा कि इसके सेंटर में एक फीमेल मैच्योर फ्लावर होता है और उसके चारों तरफ जो होते हैं वो मेल फ्लावर पाए जाते हैं। तो ये जो फीमेल फ्लावर होते हैं इनका जो पेडंकल होता है वो बहुत अधिक ग्रोथ कर जाता है, जिसके कारण ये जो मेल फ्लावर होते हैं वो कप शेप स्ट्रक्चर से बाहर आ जाते हैं। Small male flower surround this female flower. तो जो छोटे मेल फ्लावर होते हैं इस एक फीमेल फ्लावर को चारों तरफ से घेरे रखते हैं और इन मेल फ्लावर में भी पेडिसिल पाई जाती है, परंतु इनके जो पेडिसिल होते हैं वो छोटे होते हैं, जिसके कारण ये कप शेप जो इन्वोल्यूकल्स है या फिर कह सकते हैं ये जो inflorescence है उसके अंदर ही रहते हैं। और आपको बता दें कि इन कप शेप इन्वोल्यूकल्स के चारों तरफ आपको नेक्टर ग्लैंड देखने को मिलते हैं, जैसा कि यहाँ पर आप डायग्राम में देख सकते हैं। चलते हैं थर्ड टाइप के स्पेशल inflorescence की ओर, जो कि है Verticillaster inflorescence. तो Verticillaster inflorescence आपको बता दें कि ये लेबिएटी फैमिली या फिर कह सकते हैं लेमिएसी फैमिली में देखने को मिलता है और बहुत ही इंपॉर्टेंट ये भी inflorescence है, क्योंकि आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि Verticillaster inflorescence किस में पाया जाता है, तो याद रखिएगा कि ये लेबिएटी या फिर कह सकते हैं कि ये लेमिएसी फैमिली में पाया जाता है। तो दोनों फैमिली एक ही है, ये अलग-अलग फैमिली नहीं है। लेबिएटी को लेमिएसी फैमिली कहा जाता है। तो इस तरह के inflorescence में होता क्या है कि जो inflorescence होते हैं वो अपोजिट मैनर में होते हैं और ये अपोजिट लीफ के एक्सिस पर आपको देखने को मिलते हैं। यानी कि ये जो inflorescence होते हैं वह क्या कहते हैं कि लीफ का जो बेस वाला रीजन होता है, यानी कि जो एक्सिस वाला रीजन है वहीं से ये डेवलप होते हैं। तो इस तरह से अगर देखा जाए Verticillaster inflorescence में लीफ भी अपोजिट मैनर में होते हैं और साथ ही साथ इनसे निकलने वाले जो inflorescence होते हैं वो भी अपोजिट मैनर में होते हैं। अगर एग्जाम्पल की बात करें तो Verticillaster एग्जाम्पल, जैसे कि मैंने बताया कि ये लेबिएटी फैमिली में पाया जाता है, तो इसका एक एग्जाम्पल है ओसिमम, जिसे हम बोलते हैं तुलसी। तो तुलसी में Verticillaster inflorescence होता है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जो कि स्पेशल टाइप ऑफ inflorescence से जुड़ा हुआ था।
आई होप आपको बातें समझ में आ गई होंगी। आपको आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और कोई भी डाउट हो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।